श्री भगवतेश्र रामकृष्णाया आपमादेर स्वामी होरी होर तित्थो शारोग भुक्त्रिताई सवाई के अंतोरिक सागोतो जानाई गोलपार्ख रामकिशिम सेंस्ट्रप काल्चेलर रिती अनुशारे प्रुथमे जा सम्माने एई शारोग भुक्त्रिताई अनुश्ठितो हबे शेई स्वामी होरी होर तित्थो शम्मंदे प्रारोम्भी कोईक्ति कथा तार पर आजके जिने विशिष्टो भक्ता ता सम्मंदे कोईक्ति कथा सोनाभो राजस्थानेर उदाईपुरे एक धर्मनिष्ठो ब्राम्भन परिवारे स्वामी होरी होर्तित्थो महलाजे जन्म तार पिता सास्त्रग्ग पंडित और आजबंशेर पुरोहित छिलेन सुशंपन्न परिवारे संतान तिनी प्रथम थेकेई जागोतिक विश्वाय उदाशीन बोईराग्गो बान छिलेन प्रथागतो पठन पाठनेर पत तिनी काशिते सामी परमनंदो तिर्थो जीर काचे सास्त्रो अर्धरन करेन और परबुर्तिकाले तारकास थेकेई सोन्नास्तिक्खा लाप करेन एर पत्तिनी नाना बाधा विपत्ति अतिक्रम करे उपस्तितन रिशिकेशेर कोईला सास्त्रो में सेखाने बिशिष्टो तत्तोगो महापुरो सामी विष्णु देवानांदो गिरीचीर सन्निद्धे थेके आरो गोभीर सास्त्रो अधन करेन परबुर्तिकाले सामी हरी हर तिर्थोची नियमीतो सास्त्रनु रागी ग्रीही ओ सोन्नाशी देर सास्त्रो कथा सोनातेन ताके एकाधिक बार कोईलाश आस्ट्रमेर मन्डलेश्षरेर पदग्रहनेर अनुरुद जाननों हाई किन्तुतिनी प्रुति बारी सबीनाई पदग्रहने असम्मत हन तार प्रशांतो मूर्ती भक्तरिदाई समुज्यल स्वामी होरीहर तिथो महराजेर शरोने बाद्शोरीक बोक्तिर्तामालार आयोजने उद्धोग्नियेचन मेदिनिपूर मायापुरेर होरीहर आस्ट्रमेर भिखो स्वामी निस्त्रयाशाननद पुरीजी महराज प्रशंगतो निश्रेयशाननदोजित पिता माता रामकृष्ण माठ ओ मिशनेर भुतोपूर्ब प्रसिटेंट स्रीमत्स्वामी विरोजाननदोजी महराजेर मंत्रो शिष्ष छिलेन और आजकेत जिनी विशिष्टो भक्ता तास सम्वन्धे दुएक्टी कथा बला जाक। संगेतार पुरिचाय हाय तार मुद्धे उत्तरकाशीर सिबाननदो आस्रमेर पुतिस्ठाता स्वामी चोईतनननदोजी स्वामी चोईतनननदोजीर काचे जखन उनी प्रथो मुखमुखी हन परबुर्तिक आले स्वामी चोईतननननदोजी ए सेगा अप अन्फोल्ड मेन तार आत्त जीबनी ते पुज़नियों महराज सम्मोंदे उल्लेक कोरे छेन जेटी पोले छी शेटी आपने देश्यामने निबेदन कोडशी जखन उई पनेरो बचरेर कीशोर चोईतननननदोजीर काचे उपस्ति थन तकन मने हलो जान बोईराग्ये जलन्तो मुर्ति तार सम्ने बाशोना कामोना तार जीबने बिंदु मात्रो स्पर्षो करे निशेटी अत्तन्तो स्पष्टो अत्तन्दो मेधाबी चिलन आर जखन तीनी बाडिते चिलन बाडिते नियोमितो पुझो आर्चार ब्यापाद चिलो शेई समय कीशोर कुट्टी सामीजी तकन कुट्टी तार मत्याक विशेश सक्तिर प्रकाश पावा जेतो बिशेश करे पुझोर आशने जखनी तीनी बोस्तेन एक्टा दोईबी निर्देश पेतेन एबों नाना अध्धात्तिक प्रस्णेर उत्तर उई बालोग दिये दितेन जिटा शाभाविक भावेई शाभाई के अबाग करे दितो शेशंगे शंगे तार आरेक्टी सक्ति होलो रोगीर रोग निट नए एबं निराम है तार उपायो तीनी बोले दितेन शाभाविक भावेई चखन चाना जानी होये गालो बारीर आशे पाशे प्रचूर लोग जनेर भीर बाबा बिरोग तो होतेन किन्तो अशो हाए तीनी कीचो बूस्ते पार्चे नहीं सब की होच्छे तार पर तीनी आप नाम करा जोती शिर्काचे जान शोत्ति कारेल ता ज जिबन चर्जाँ खोब भालो चिलो तीनी तकन समस्त कीचो देखे शुने बूलें जे पूर्भो जनमेर कोनो सिद्धो गुरु तांके पुरिचाली तो कोर्चे न। एबं तार क्रिपाते ही बालो कुट्टीर मध्धे एक्टा विशे शोक्तीर प्रकाश दाखा गालो जोतीश ही एबार बालो कुट्टीके निये बिभिन्न जाएगाए जावा शुरु कोलें साओत इंडियार करनाठा के येलें तामील नालुते अंधर प्रदेशे बिभिन्न मानुषे रोग निर्ट्नाए रोग निरामाए धुटोई तीनी कोरे दीतें एबं तार भाबा की जोतीश ही एबार बालो कुट्टे पाथ शिलना क्यानो जे धाहागालो जे शामान्नो कोईक दिनेर पड़ा सोनाथे तीनी क्लासे फस्ट होतें फले कीचु बोलते पाथें ना एई रोकों बेश कीचु दिन चल्लो तार पर तार गुरूर कास थेके प्रकार निर्देश त कोरोना तार कीचु दिन बादे तान मध्धे थीब्र बोईराग्व एबं तार पर उत्तर काशी आर उत्तर काशी ते ओ जीबन चर्जा अनिकेर काचे प्रेरोना शरू जारा उखाने थाकें जारा उखाने जान तादेर काचे आक प्रेरोना शरू और पंडित्तो ओ जीबन चर्जा दिने राते जारा द्याखेन तांदेर काछे तिनी एक अनन्न शुन्ना शिरूपे पुरीचितो आरेक्टी घटनाजे प्रुती बच्छरुने निजेके जाचाई करा जुन्नो इश्वन निर्भरत जाचाई करा जुन्नो पाए हेटे कखनो गंगोत्त्री कखनो जोम तिन से भी ज्यादा मना हचे किछु दिन तार स्वमयल लेगे छिल अखने जेते पाए हेटे और तार जीमने जेते लाखा जाए जे जोदियो तिनी अखने जे शंकर चाज्जवा आदी बिद्धा पीठर जे शेखने तिनी अध्धख एबंग आचाज्जवा किन्तु तार भुक्ति, कर्म एबंग जोग एई चाटिर अध्भुत्र स्वमन नए देखा चाए मने आचे आमी आगब जिग्येश कुरे चलाम जा आपनी इरोकम अध्भुति कीकुरे जागे तो अध्भुत्र कम एक्टा स्वमन नए ओनाज जिगने देखा चाए और से शंगे शंगे आरेक्टिक अथा बोलते ही है जेती उनी गतो पोर्षु दिन गतो काली आमदे विवेकान अंदा हले जे सेमिनार होये चलो शेखाने बोले छिलें जोखन तार बाश एगरो बचुर तोखन सी राम क्रिश्नेर जीवन एबंग बानी शंबली तो एक्टी बोई पान एबंग शारा रात धोरे तिनी बोई निये मुस्कुल छिलें ताही तिनी बोलें जे अमार उद्धत तो बीज जेदी कौनुभाबे उनमिली तो प्रतों होये ताले सी राम क्रिश्न देवे जीवन एबंग बानी रपिले रणाएं तो अपना रागे चानें जे आजके प्रशंगो स्वामे जी सनातन धर्म का तात्पर ये क्या है और ये सनातन धर्म के मूल सिध्यानत भी क्या है और सनातन धर्म के परती हमारा दृष्टिकों कैसा होना चाहिए और आजकल कुछ नेता लोग कभी कभी सनातन धर्म के बारे में बुरा क्यों बोलते हैं ऐसा बहुत सारे बिचार हमरे मन में आता है आपसे बिनम्र निवेदन है कि इस बारे में करिपे अपना बिचार साजा करें आपसे निवेदन है इसके साथ साथ आप सनातन धर्म के बारे में 6 बजे तक आप बोल सकते हैं 7 बजे तक बोल सकते हैं या और बेकुश सुनिंत तक बोल सकते हैं स्वामी जी आपको हमारे सब कियुर से प्रणाम कि आया ब का अम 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 सहनाववतु सहनु भुनक्तु सह वीर्यं करवावः ते जस्विनावधितमस्तुमाविद्विषावः अम शान्ते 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 श्रे गुरुभ्यो नामाः अम जै रामकृष्णा सभी को प्रणाम आज जिनके अनस्मरण में ये कारिकरम हो रहा है अभी अभी याद हुआ था कि परंपुज्य स्री हरिगर तेर्थ जी के अनस्मरण में ये धर्म सनादन धर्म विशय पर विचार है सभाग्यवश्य हम भी उनीके परंपरा में आते हैं कि हमारे दोनों विद्यागुरू परंपुज्य चैदन्यानंद सरसुदी जी महराच एवं परंपुज्य आचार्य विश्नुतिर्थ जी महराच कि दोनों ही इसी परंपरा में आते हैं चैदन्यान जी महराच अपने जीवन में बावन साल तक 52 years उत्रकाशी में ही रहे उत्रकाशी में ही वेदांद के अध्ययन अध्याबन कराते रहे उन्होंने परंपुज्य बड़े महराच जिनको हम कहते हैं विश्ण देवान उंदेगी जी महराच से साक्षात अध्ययन किये हैं तो इसी क्रम में आचारिक के आचार्य होने के कार उस परंपरा में कैलास अस्रम के परंपरा में हैं और दूसरे हमारे आचार्य इस समय भी जीवित है हमारे ब्रमविद्या पेठ के प्रमख आचारियों में है परमपूज्य विश्मतिर्थ जी माराज वे तो साठ्षाद हरिगर तिर्थ जी माराज से ही व्याकरण आधी के अध्यन किये हैं उनकी सेवा में भी थे कि जैसा भी कहा गया हरिगर तिर्थ जी के जीवन बहुत ही सरल सादगी पूर्ण और उनके समय में उत्रखंड में उनके जैसे विद्वान नहीं थे विरक तसंद थे और कहीं भी नहीं जाना एक ही जगा रहते थे ऐसे भी कैलास के परंबरा वैसे ही है कि आप कैलास आश्रम के बारे में तो सुने ही है हमारे वेदांद के परंबरा में सर्वोत्तम कोई स्थान है वो कैलास आश्रम है आज भी वहाँ वो परंबरा वैसे के वैसे आनवरत धारा प्रवाह चल रही है तो पूजे स्वामजी माराज भी विवेगांद स्वामजी भी वहाँ उनके उत्रखंड के परिवराचन के समय में कैलास आश्रम में रुके हैं वहाँ कुछ समय वहाँ के जो संस्थापक स्वामजी थे परंबूजे धनराच गिर जी माराज उन से वेदांद के श्रवन किये हैं अध्यन किये हैं उनके जِवन में है यह और उसके बाद आदि आदि जितने भी आएं है सभी ने वहाँ कैलास आश्रम के संतों के और उनके परंबरा को अपनाया और हम सभी एक प्रकार से उसी परंबरा के है यहाँ विशय है सनाधन धर्म यह हम अनवरत सुनते आए हैं अपने जीवन में सुनते आए हैं कि सनाधन एक धर्म है जो हम सब के हैं किन्दु सनाधन धर्म जब हम सब के लिए करते हैं तो यह वस्तुतहा सब के धर्म है कारण क्या है कि यही एक ऐसा धर्म है जो करता है कि न केवल सनाधन अवलंपियों को मुक्छोगा किन्दु सभी को इतने ही विशेषता आप देखिए कि यदि सभी को मौक्छोगा हो सकता है और सभी को सुग हो सकता है सभी ही अपने सुरूप आनंद को पा सकते हैं इश्वर का दर्शन कर सकते हैं एक बहुत बड़ा सिध्धांद है जिसको केवल सिध्धांद के रूप में नहीं अपितु अनुभव के रूप में संतों ने अनुभव किया है समय समय पर इस धर्म के अनुशरन करते हुए अनुभव करते हुए संतों का जन्म होता है और संद अपने जीवन में उसको जी कर दिखाते है हमारे परंबरा में कितने सारे अवतार के रूप में संतों हुए विशेश जो शक्ति जिनको प्राप्त हो जाती है इश्वर से उनको हम अवतार करते हैं मैं बाद में इसके बारे मी बता हूँगा क्योंकि सनादन धर्म के संपूर्न विश्यों का विचार तो इतने समय में तो नहीं हो सकता तो मैंने अपने मन में ये धारण किया है कि जो जो विशय जिसको लेकर के समशय होते हैं उन विशयों पर कुछ अपना वक्तव्या रखे तो समय समय पर चंद जन्म लेकर के जो सिध्धांद फिलोसफी के रूप में बताते हैं उसको अनभव करके प्राक्टिकल करके दिखाते हैं उसके साथ उस काल के अनुसार जो जो हो सकता है जो परिवर्तन हो सकता है वो भी करके दिखाते हैं ये केवल सनादन धर्म में ही ये संभव है क्योंगी हम अपने धर्म को ही सनातन मानते हैं सनातन का अर्थ है, अपरिवर्थित, नित्या. ये जो सनातन, ये दो शब्द जुड़ा हुआ है, समस्कृद शब्द है, ये सना एक indeclainable है सम्स्कृद में, अव्याय कहते हैं जिसको. जिसका अर्थ होता है सदा जो सदा शब्दम प्रयोग करते हैं बिलकुल उसी का परियाय है सदा और सना दोनों का अर्थिय की है सदा तन कहो सना तन कहो अर्थिय की है तन मन तन एक सफिक्स लगाते हैं उसका अर्थ होता है उस समय का जैसे अध्यतन समस्कृत में अध्यतन का मनए टुडेस आज का ह्यस्तन बोले तो कल का पूर्वतन बोले तो पहले का तो ये एक सफिक से लगाते हैं तो सदातन हो गया सनातन तो सनातन बोले तो हमेशा जो रहता है हमेशा रहने का सुभाव जिसको है जिसको नश्ट नहीं कर सकते और ये सनादन शब्द का अर्थ और शब्द का प्रयोग हमारे शास्त्रों में अनेक प्रकार से आये हैं और भारतिक के संस्कृति में ये पहले से लेके चलता आ रहा विष्ण सहसर नाम में भी आप देखेंगे विष्ण भगवान का नाम भी सनातन कहा ब्रह्म का नाम भी सनातन है शिव का नाम भी सनातन है तो ये शब्द का अर्थ है ये शब्द में कुछ नहीं है ये शब्द प्रयोग करने पर किसी को अग्रह हो जाएगा ये शब्द ही हो जाए दूसरे शब्द ना हो जाए क्योंकि हमारे यहाँ ये एक आजिकले का ऐसी प्रधा चल पड़ी है कि कोई एक शब्द का बारवार प्रयोग करते है लोग जो है उसको उसी के पंध बना करके एक ग्रूप बना करके एक सेक्शन बना करके उनको उसी शब्द के साथ जोड़ देते है ये बहुत बड़ा मुस्किल है यदि मैं बार बार सनातन शब्द का प्रयोग करूँगा तो आप अंदे तक कहेंगे ये सनातन वाले हैं फिर मेरा नाम हो जाएगा सनातन वाला इस सा हो जाएगा ये ये मुस्किल है शब्द केवल communication के लिए होता है आप जानते हैं केवल वारता विनमय करने के लिए होता है और मनुश्य मानुश्य का इसा जीव है जो शब्द प्रयोग से वारता विन्मया आराम से कर सकते हैं, परसपर कर सकते हैं, वैसे अन्य प्राणी भी अपने शब्दों से वारता विन्मय करते हैं, तो इसलिए ये शब्द इतना बताता है, तो ये धर्म एक जीवन है, जीवन के शैली है, अब मैं तो ये कहूंगा, कि जो भी भा भार्द वर्ष में जन्म लेते हैं, जब जीवन शैली की हम बात करते हैं, भार्द वर्ष में कोई भी धर्म में, किसी भी प्रांत में, किसी भी देश में जन्म लेते हैं, तो उनके रत में, उनके खून में ही ये आचार आई जाता है, वो भला नास्तिक भी हो कोई बात ने, नास्तिक होने पर भी कुछ तो उनको मानना ही पड़ेगा हमारे यहां अभी कितने भी नास्तिक होगे आप ध्यान करके देखे वो नास्तिक भी कुछ नास्तिक दा बताते हैं ना ना बोलते हैं इश्वर नहीं वो नहीं ये नहीं सब बोलते हैं लेकिन कुछ तो उनको मानना भी पड़ता है, आचरन करना भी पड़ता है, यही इसकी सत्यदा है, इसको मिटा नहीं सकते हैं, वो आपके डियने में हैं, आप माने न माने, वो गुम फिर करके वहीं जाएगा, ऐसे हम कितनों के जीवन देखते हैं, तो इसलिए मैंने कहा, कि यह जो सनादन धर्म को हम संक्षिप्त में परजे करने के लिए कुछ विभाग करके बताएंगे, सनादन धर्म का दो स्थर हैं हम बता सकते हैं, दो डिविशन ऐसा सोचेंगे, दो विभाग, एक विभाग है, जो वेदाम्द पर परिनिष्ठित है, जो अद्वईद वेदाम्द की ही बात करते हैं, और सभी के अंदर जो अदृष्यमान रूप से, विध्यमान आत्मा की बात करते हैं, उस आत्मा के लक्षन में सत चित आनंद, तीनी लक्षन दिया है, यही एक सत्य है, सत्य यानी अस्तित्व एक्सिस्टनस, चित चैतन्य है consciousness है जिसको हम awareness बोलते हैं consciousness बोलते हैं sensation बोलते हैं यह चित है और आनंद है जिसको हम हमेशा चाहते हैं हमेशा अनुभव करना चाहते हैं जिसमें हमारा जीवन स्थित है जिसको bliss समझा देते हैं अब यह जो सत चित आनंद में कहीं कोई विभाग नहीं है ये पक्का मान लीजे कि ये तीनों में विभाग करने सकता ये हमारे धर्म नहीं कहता है कि येदी सनादन धर्म को नहीं मानता है तो उसको सचदानंद कानभव नहीं होगा उसको आनंद नहीं मिलेगा उसके वजूद नहीं होंगे ये तो नहीं हो हम तो इसलिए कहते हैं कि वो नास्तिक भी एव तो मानते हैं वजूत को तो मानते हैं Nobody can deny assistance Because the denier itself exists तो denier को denier नहीं कर सकते हैं तो इसलिए उसका denial नहीं होता है यह है सबसे उत्तम स्थर जिसको हम लोग सभी बोलते हैं एक philosophy की philosophy है यह तत्व शास्त्र है यह हमारे समझ में नहीं आता है यह सब के लिए नहीं है जो विरक्त होते हैं या साधो होते हैं गुफा में बैट करके ध्यान करते हैं उनके लिए हैं अधवा कुछ लोग यह भी मानते हैं कि इसको जानने के बाद फिर हमको सब को छोड़ना पड़ता है नवकरी छोड़ने पड़ती है और ग्रस तो छोड़ना पड़ता है फिर कोई मजा नहीं आता है जीवन में यह यह सब सोचते हैं जबकि ऐसा नहीं है आप मानते हुए भी नहीं मानते हुए भी जानते हुए भी नहीं जानते हुए भी आप उही है इससे बाहर जाई नहीं सकता और ये जो सचिदानन्द है वो एक है एक तत्व है अद्वईद है सदेव सवमेदम अग्रमास इद एकमेवा दुदियम आत्मेवेदम एक आग्रासीत आत्मेवेदकम सर्वम ब्रमेवेदकम सर्वम ऐसे ऐसे बाक्य है तो ये जो अद्विदियत तो है इसका भी आमें अनुभव होता है हम उस पर बात में बताएंगे कैसे अनुभव करेंगे आपको अनुभू करा के छोड़ेंगे दूसरा स्थर है इस तत्व में मन को ले जाने के लिए आपके कुछ प्रप्रेशन की जरूरत होती है कुछ प्राक्टिस की जरूरत होती है कि आप यदि कोई सब्जेट पर पी एच डी करना चाहते है तो उसका हाइस्ट स्टडी रिसर्च करना चाहते है तो आपको क्रमशहा उसका अध्यन करना पड़ेगा कुछ प्रप्रेशन की आवश्यकता है प्रप्रेशन के विना नहीं पहुंच सकते हैं तो उस पर मन को ले जाने के लिए बहुत सारे systematic जिसको हम साधन बोलते है साधन मन एक discipline है जिसको अभ्यास करना होगा आप किसी भी सिस्टम में जाएए कोई भी कार्य में जाएए उस कार्य का एक discipline होता है आपको nursery school में पढ़ना है nursery school का एक discipline होता है आप बाद में स्कूल में जाके पढ़ा ही करते हैं वहाँ डिसिप्लीन होता है कॉलेज में डिसिप्लीन होता है समाज में डिसिप्लीन होता है आप जब जौब करने के लिए कोई कंपनी में या सरकार में कहीं भी जाते हैं उसमें डिसिप्लीन होता है खेल खूद करने जाते हैं वहां भी discipline होता है military में तो है ही तो आप ये बताएए without discipline कहीं भी कोई achievement होता है नहीं होता है ये एक psychological reason है without discipline you cannot achieve anything क्यों कारण क्या है कि mind जो है ना चंचल है ये बहुत कुछ एक साथ कर सकता है कुछ भी नहीं कर सकता है कुछ चुपचा बैटता है कुछ भी करता है तो उसको regulate करना पड़ेगा discipline में लाना पड़ेगा then you can use the energy of the mind mind को concentrate करके ले जाने के लिए इसलिए discipline के आवशिकता है केवल साधन हम कहते हैं केवल अध्याद के लिए नहीं सभी कारियं के लिए साधन की जरूरत है यह जो comedy करते हैं आज अब लोग TV में देखते हैं comedy वाले बहुत comedy करते हैं आपको लगता है यह कितने सललता से करते है आपको इतने हसा देते हैं गंड़ों तक हसा देते हैं उनके पास बहुत स्टॉक होता है, मजा करते रहते हैं, लोग इस पर देखते रहते हैं, लेकिन ये comedian जो आपने को training करते हैं, आप देखेंगे बहुत कठिन होता है, अब ऐसे ही comedy बोलना आसान है, लेकिन एक विवस्थित रूप से comedy बोलने के लिए उसके लिए भी discipline training होता है इसके विना नहीं हो सकता, तो ये जो है हमारे धर्म का दूसरा भाग है, और इस पर जो है, ये जो दूसरा भाग है, इसमें अनेग विधा, बहुधा वदंदी, जो कहते हैं एकम सद विप्रा, बहुधा वदंदी जो है, ये अनेग अनेग प्रकार जो दिखते हैं, ये साधन के स्थर पर है उसमें अनेग प्रकार है उसमें कुछ आपको acceptable होगा आप किसी को स्युकार करेंगे और कुछ स्युकार नहीं करेंगे कुछ आपके लिए अनकूल होगा कुछ आपके लिए प्रतिकूल होगा जैसे जानमार्ग भक्ति मार्ग इतियादियम चर्चपहले किया है अने एक मार्ग है जैसे स्वामी जी ने कहा प्रतेग विक्ति के लिए एक रिलीजन, एक प्राक्टिस हो वस्तों में वो पूर्ण अधा सत्या है आप हम अभी भी ऐसे ही है हम तो मानते हैं एक धर्म को एक गुरु को लेकिन एक गुरु के भी चार शिश्य होंगे तो चार प्रकार के साधन करेंगे उसमें कुछ-कुछ अंदर होता है वो मेडिशेशन एक ही मेडिशेशन टेक्निकी सीख करके अपने आप करते हैं क्यों? आपका मन दूसरे से अलग है आप अपने आप एक साधन पक्तदी डवलप करते हैं उस पधदी उस मार्ग पर ही आप आगे बढ़ सकते हैं यदि आप ऐसे डवलप कर पाए तो आप साधन मार्ग पर अग्रसर हो गए नहीं कर पाए आपको समशय होता रहता है तो फिर आपको और सीखने की ज़रूरत है तो इसलिए यह सत्य है कि साधन मार्ग पर अनेग प्रकार है और इसको सनादन धर्म में सहस्राब्धों से मन हजारों हजारों साल से इसको करते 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 purify करते गए उस में कहाँ व्यवस्था है कहाँ व्यवस्था है देश-काल-वस्था ऐसा दुनिया में और कोई धर्म नहीं है जो करता है कि देश-काल-वस्था के आनुसार आपके साधन में परिवर्टन करना चाही यह कोई नहीं मानता हूँ उनका सिस्टेम बना हुआ आपको फोडो करो, नहीं करना ता नहीं करो, देश काल की गणना हमने की है, क्योंकि इसकी आवशिकता, इसलिए ये जो मैंने कहा कि जो फिलोसिफिकल, जो अद्वेद दर्शन की बात, और उसके बाद ये साधन की बात, ये साधन क्या है, purely discipline है, preparation ह आप साधन में इतने आस्था ना रखिए, कि ये साधन ही सब कुछ है, हमारे लिए साध्य सब कुछ होता है, साधन तो वो साधन है, मार्ग है, मार्ग तो मार्ग होता है, और मार्ग को ही आप लक्षे मालने तो कैसे होगा, तो मार्ग आपके सुविधा के अनुसार आप बेवस्तित कर सकते हैं ये सुतंदरदा ये फ्रीडम सनाधन धर्म में है इसलिए इस धर्म में अनेग दिखता है इतनी देवी देवताएं क्या क्या दिखता है ये हमारे फ्रीडम के कारण है और यही इसकी सत्यदा है इसके कारण इसको इस धर्म में कुछ नहीं होता है क्योंकि एक ना करें, दो ना करें दो प्रकार से ने करें, एक प्रकार से ना करें तो हमारे पास हजारों प्रकार है अब करो जो भी आपको लगें करो लेकिन लक्षे ये रखो भाव में ये रखो कि हमें उस सचिदानंद सोरूप में पहुंचना है इसके लिए देखिए ये व्यवस्ता में साधन में कितने प्रकार आए और ये सब केवल किदावों में नहीं है कि हमारे सामने जैसा मैंने कहा आचारी लोग जन्म लेते और अनुभव करके दिखाते जैसे ठाकूर जी देखि स्वाम जी देखिए हमारे सामने है ये कितना अद्भुत है कि उन्होंने अपने जीवन में सारे साधनों को अपना करके उसके अभ्यास करके आपको दिखाया ये कर नवनवनमेश के साथ उसको प्रकट किया स्वाम जी ने उसको पूरे दुनिया में प्रचार कि और साउत में हम देखते हैं वहाँ एक रमनमर्शी हुए लगबख काल तो कुछ ही है अंदर है उनके भी जीवन में देखते हैं बस बिलकुल वह स्तत्व को जानने के बाद कैसा होना चाहिए बिलकुल चुपचाप मौन में रह करके अपने जीवन चला है और अंत में जब बोलने लग गए सभी के अन्रोद से बोलने लग गए और सब कुछ उनके वह स्वाभावी की था तो ऐसे संदलूक और राजा महराज जब यह हमारे यहां सिद्धो हुए हैं जनक महराज जैसे अन्य भी अन्यक राजाएं हुए अईसे नहीं जनक प्रसिद्ध है सबीस तर में हुआ और यहां जादी पादी का कोई इसाब नहीं आप देखेंगे यहां वर्न जादी का कोई मतलम नहीं होता और यहां सनादन धर्मे ऐसा है कि कोई भी उस जन को प्राप्त करता है जन को प्रमुख मानते हैं जन को यह मुख्य मानते हैं और वो किसी भी जादी का हो किसी भी स्थर का हो उनको भगवान मान करके पूजा करते है अभी आप देखेंगे केरल में मादा मृदान दमही देवी अब उनके बारे में सुने होंगे यदि आप आज के जानकारी के अनुसार एजुकेशन के स्तर पर या साइंटिफिक रिसन के सोशल रिसन से अधवा हमारे सनादन धर्म की जो नियम, कानून, इत्यादी जो बोलते हैं उसी के रिसन से किसी भी तरह से देखे वो सामान्य एक मचवार एक घर की है और केवल चार तक पढ़ी है गाव से बाहर तक गई नहीं चार स्कूल में चार स्टांडेड तक वो पढ़ना लिखना आती है किन्दो आज इतने एक बड़े एक मिशन के हेड है और कितने उनके यूनिवेर्सिटी है उसके वाइस चांसलर है चांसलर भी है सायद ये क्या अधवद है देखे ऐसा नहीं कि बात में फिर बात में उन्होंने स्कूल में एजुकेशन किया या ग्राजुएशन किया कुछ ने किया भी तक ये है कि जो दूसरे स्थर पर पहुंचने के बाद में ये पहले वाला स्थर लुप तो हो जाता है लेकिन पहले वाले स्थर से ही दूसरे स्थर पर पहुंच सकते हैं उन्होंने भी अपनी साधन किया काली की उपासक थी जैसे ठाकूर जी के जीवन में है बिल्कुल मुझे बहुत सारे साम्यदा दिखती है और मन से अमेरिक जहां तक जानकारी है अम्मा ठाकूर जी को ही गुरू मानते हैं इसलिए ठाकूर जी को गुरू मानते हैं और उन्ही के अनसार उन्होंने जीवन चलाई है और उनके सन्यास परंबरा भी मिशन के अनसार ही रखे है पुरी परंबरा में ही रखे है और यहां के स्वाम जी मैं यहां से मिशन चोड़ के गए जो स्वाम जी थे स्वाम जी नहीं सन्या सदिक्षा भी किया इसी परंबरा में रखे तो पूरी नामा है जैसे इदर रोते है तोधा बुरी की परंबरा से तो मैं कह रहा हूँ कि यह है सनादन धर्म की एक नीव मनादिष्ठा अब इसमें अब अद्वईद तत्व की जो बाते हैं सर्वम खलूई दम ब्रमा इत्यादी जो बाते हैं तत्व की दृष्टी से होगे हमारे वेद में यह परंबरा रही है वेद में आप सुने होंगे तीन प्रकार की व्यक्या है तीन प्रकार वेद में शब्द मिलते हैं जिसमें हम उलज जाते हैं हमें confusion होता है एक वेद के ऐसे शब्द है जिसको तथ्यक अधन करते हैं मने तथ्यक अधन करते हैं तथ्यक मने reality, truth तो speaking about truth केवल तथ्यक के बारे में कहेंगे जो वस्तुस्ति दिया है उसको बोलेंगे जिसको हम reality बोलते है या rational understanding बोलते है जिसको तथ्यक अधन बोलते है जैसा ये पानी है तो पानी है ये ये dusk है तो उसको dusk बोलना तो सूर्य है तो सूर्य बोलना चंद्र है तो चंद्र बोलना, जैसा जैसा है वैसा बोलू ये उसको बोलते है तथ्यक अधन ये तथ्यक अधन के अंदर सारे उपनिशत आता है उपनिशत के जितने वाक्या हैं, जो वेदांद परग वाक्या हैं ये सब तथ्यक अधन में होता इशावास्यमिदगं सरवमित्यादि दूसरा वयद में ही मिलता है रूपक कथन रूपक आप जानते हैं सायधे जो अधियन करते हैं रिसंबलंस जो देते हैं रूपक कथन होता है तो रूपक का अर्थ है कि एक कोई चीज़ को बताने के लिए आपको एक रूप बना करके कलाकारी रूप से बना करके कुछ उदाहरन बना करके कुछ चित्र बना करके आपके सामने रखेंगे यह भी वेद मिलता है जिसको देकर के जितने व्यक्याकार हुए हैं देश के और विदेश के विशेश करके विदेश के जो व्यक्याकार वेद के हुए हैं वो confused होगे कि इतने सत्य कहने वाले ग्रंधों में ऐसे ऐसी भावना कैसे आ सकती जैसा for example एक है कि वेद में एक सुक्त आता है उसमें यह कहते हैं कि सूर्य जो हमारे सामने है सूर्य सूर्य एक रध पर बैठा है ठीक है न और उस रध के साथ घोड़े है साथ रंग के साथ घोड़े है और अरुन उस रध के सारती है इसके व्यक्या बहुत विस्तर रूपे है जब मैं सब्च्रिप में बोल रहा हूँ अब ये सुनने से आश्चर होता है कि हम उदर देखते है ना कोई घोड़ा दिखता है ना कोई वहाँ कोई दिखता है कुछ नहीं दिखते है तो सत्य कहने वाला वेद शास्त्र ऐसे बातें कैसे कहरेंगे जो मनिश्य भी कलपना नहीं करते कोई बच्चा भी नहीं कलपना कर सकते ये है वेद में साहित्या वेद आपके मन को वहां तक पहुंचाना चाहता है कारण क्या है कि आप सूर्य को देखर के ध्यान करने बैठेंगे ध्यान करने के लिए मन का ये सुभाव है कि मन एक ही जैसा समान रूप से ध्यान ने कर सकता आप लोग सब ध्यान करते तो पता रहता थोड़ी देर एक प्रकार से ध्यान करते फिर उसको कुछ आक्टिविटी चाहिए कुछ सपोर्ट चाहिए कि जिससे के कारण वहां ही रुके तो फिर हम कुछ भावना करते हैं जैसे कृष्ण का हम ध्यान करते हैं देवी का ध्यान करते हैं तो बहुत सारे वहां असरिंकार और सब देखते हैं रूप की सुंतरता देखते हैं तो इसी प्रकार प्रदिदिन जब गायत्री मंद्र जब करके सूर्य का ध्यान करेंगे जो भी उसको भी एक भावना चाहिए भावना के विना उतने समय मन वहाँ नहीं रुकेगा कि मन की आवशिकता है एक psychological factor है वो उसमें नहीं रुकता है क्योंकि वो ऐसा ऐसा fluctuate होता रहता है तो उसको निरंदर उसमें रोकने के लिए कुछ न कुछ support चाहिए तो इसलिए वेद ऐसी भावना वहाँ करते है और ये रूपक कधन को विस्तार करते करते पुराणों में ले गया इदिहासों में ले गया काव्यों में ले गया और उसके बाद आता है आदिशयोक्ति आदिशयोक्ति मन बहुत चोटी सी बात है लेकिन इतना लंबा चौड़ा विस्तार करके बोलेंगे जिससे कि आपको भावना आपकी भावना उसमें बन जाए कि जैसे आप महाभारत के युद्ध देखते हैं या पुरान की कथा देखते हैं तो उसमें भावना भर जाती है उसके बारे में क्या मन में एक विकार पैदा होता है, एक एमोशन पैदा होता है, जिसके लिए अदिशयोक्ति करते हैं, छोटी सी बात को बितकथा बना करके बताते हैं, ये तीन शैली मुख्यत अहा वेद में मिलता है, और ये तीनों शैली के अनेग गरंध बने हैं, मैं इ वेदांग है स्मृती है पुराण है और इस प्रकार उसमें इधिहास आता है आगम निगम जो तंदर आदी में आता है आगम निगम आता है और दर्शन शास्त्र आते है सिद्धान्द शास्त्र जैसा सूर्य सिद्धान्द आदी जो जोदिश के गरंद है, सिधान्द शास्त्र आते हैं और स्तोत्र गरंद है बहुत सारे स्तोत्र है ये स्तोत्रों में पूरे-पूरे स्तुदी मिलेंगे जैसे विश्टु सहसर नाम आदी-आदी स्तोत्र गरंद है और काव्य है उसके बाद 64 कला चौशट कलाएं इनके अपने अपने गरंध है जैसे पाजग कला, कृशी कला सरिंगार कला सभी के कला है यहां तक की दियूद क्रीडा भी है दियूद क्रीडा भी एक कला है चस्थ खेलना उसके भी संस्कृत में पुस्तक है गोड़ा सवारी जो करते है उसमें भी है सब में चस्थ कलाएं इस प्रकार सारे में यह क्या है कि यह सारे इसी का विस्तार है, वेद का विस्तार है आपको सुनके आश्चर होगा कि यह सब वेद का विस्तार कैसे हो सकता कि यह सब वेद का विस्तार है क्योंकि वेद में जो रूपक कधन अदिशयोक्ति और तत्तो को बोला है उसको अलग-अलग प्रकार से प्राक्टिकल में लाने के लिए ये सब बनाये हुए कारण क्या है कि आप इन में से कोई भी गरंध निकालिए उसमें आप देखेंगे तो उसमें मन को यगागर करने की साधन अवश्य मिलेंगे सभी गरंध में यहां तक कि जो हम कामशास्त्र नाम से सुनते हैं यह भी एक शास्तर है चाउसट कला में एक कामशास्त्र भी उसमें भी ऐसा ही है जो पुरे मने पूरन अदा मैटीर्यल है हम कह सकते हैं कि भोधिक जीवन के लिए हैं पिर भी उसमें भी है और उस से ध्यान करते हुए मन को यगागर करते हुए आप आचरण में लाते हुए जैसा हमने बोला डिसिप्रिनल में लाते हुए कैसे वो मोक्ष तक जा सकते तो मोक्ष के बिशई में ये सारे गरंद एकमत है काव याब रगुव हमसी लीजिए कुमार संभव लीजिए कोई भी काव्य में है सारे उबदेश उसमें मिलेंगे इदिहास में मिलेंगे पुरान से ले जाते हैं इसलिए धर्म का सार क्या है देखेंगे तो धर्म अर्थ काम और मोक्ष यह चार को हम पुरुशार्थ करते हैं कि सभी मनुश्य यह चाहते हैं धर्म एजुकेशन में आ गया हमारा जो एजुकेशन तक की जोस्तिती है वो धर्म का जान है आज कल के एजुकेशन में और कुछ जुड़ गया है लेकिन वो धर्मत जान में रखते हैं जो गुरुकुल में अध्यान करते हैं वो धर्मत जान ह हो गया उसके बाद अर्थ और काम ये क्या है कि education होने के बाद आप क्या सोचने लगते हैं कि मैंने education हो गया सब कुछ हो गया अब मुझे कमाना है कोई नवकरी चाहिए कहीं कहां नवकरी मिलेगी इसका चिंदन आप करते हैं इसके लिए अर्थ और काम रख्छा है हमारे धर्म में कभी भी इसके निंदा नहीं किये कुछ समय से कुछ लोग ऐसे प्रजार कर रहे हैं कि हिंदु धर्म में कभी धन की कामना नहीं थी वो धन को छोड़ने के लिए बोलते हैं और कामनाओं को छोड़ने के लिए बोलते हैं हमारे वेद में देखेंगे तो असी प्रदिशत असी प्रदिशत वेद का भाग पूरे अर्थ और काम का है इतनी सारे इच्छाओं को प्राफ्त करने के लिए वेद सुक्त और कर्म बने हैं और उसके अनुसार हम आज इकल करते हैं अभी आप नवरात्री दुर्गापूजा करने जा रहे हैं इसमें क्या करेंगे यही तो करेंगे मादा से प्रार्थना करेंगे कि हमारे जीवन में सब ठीक हो जाए हमारे बच्चों के सौास्थ ठीक रहें और उनके नौकरी लग जाए उनके शादी हो और अच्छे घर बने गाड़ी बने, सुविधा बने यह सारे आप रार्थना करेंगे तो इसको पूरा अक्सप्ट किया है इसलिए 80 प्रदिशत तो वो है वेद में और बाकी वेदांद कितना है मालूम है चार प्रदिशत है अंद में रखा है, लास्ट क्योंकि फिलोसवी रियालिटी है उतना ही बताना तो यह चार के आधार पर सारे ग्रंधों को आप देख सकते हैं यह सभी ग्रंध इसी के और ही ले जाते हैं और सनादन धर्म के जो दूसरे एक और विशेश पहलू है जैसे हम सच्चिदानन्द ब्रह्म को सच्चिदानन्द ब्रह्म सरवत्र व्यापक है वो अद्रिश्य है यानि दिखता नहीं यह अद्रिश्य है कहने पर नहीं है यह अर्थ नहीं है क्योंकि कुछ वस्तु हमारे सामने द्रिश्य होते हैं, कुछ अद्रिश्य नेते हैं यह हमारे अनभू में भी यह अभी जैसा वायू है यहाँ वायू है, दो air है oxygen है, यह को द्रिश्य तो नहीं है, हम देख नहीं सकते उसको किन्दू, इसके विना हमारा जीवन नहीं होता है, यह हम अनभू कर सकते हैं, यदि आपके पास कोई, उसके लिए कोई mission है, laboratory में या ऐसे कोई mission है, जिसमें आप देख करके nitrogen, hydrogen, oxygen, सब को आप अलग करके भी देख सकते हैं, तो वो एक अलग विशेश सक्ती से प्राप्त होता है, सूष्म अद्रिश्य से द्रिश्य बनता है, यह भी एक समशे होता है, कि यदि भगवान अद्रिश्य है, दिखता नहीं है, अत्यंद सूख्ष्म है, तो फिर यह सब दिखाई देता है, जो कुछ हम लोग सब बने कैसे, यह एक manifestation है, एक development है, जैसा hydrogen oxygen, H2O, ठीक है न, तो H2O, hydrogen oxygen, दो gases है, जैसा बोला gas है, तो वो तो दिखता नहीं है, अद्रिश्य है, लेकिन hydrogen oxygen, जब समान मात्रा में, मिल जाते हैं, उसके परमानू मिल जाते हैं, atoms मिल जाते हैं, तो जल बनता है, कि हम मानते हैं, अब आप बताईए कि अद्रिश्य से द्रिश्य कैसे बनता है, बनता है, बिलकुल बन सकते हैं, ये अद्रिश्य से द्रिश्य, अद्रिश्य से ही द्रिश्य बनता है, और द्रिश्य बाद में अद्रिश्य हो जाता है, और जल को जब बिगाडेंगे, उसको boiling करेंगे again it goes back to the gases तो इसलिए भगवान सरवत्र है सभी के अंदर है और वो कैसे है सचिदानद के रूप में ठीक है कि सचिदानद के रूप में सब के अंदर है यह हम कैसे अनुभव करते हैं शेश जो भी समय है उसमें विजार करें क्योंकि मैंने कहा था कि हम उसका अनुभव करने के चिंदन करेंगे देखिए हमारे सनादन धर्म में अहिमसा परमो धर्महा यह कहा माहिमसा सरवा भोदानी किसी प्राणी को द्रोह नहीं करना चाहिए यह अन्य धर्मों ने भी माना है कारण क्या है कि हम सभी के अंदर उसी आत्मा को देखते हैं जानते हैं यह उसी के आधार पर है बनाए धर्म में जो जो आचरण बताय जा रहे है वो उसी के आधार पर है यह मैं कहना चाहता वो हमारे अनुभव में आएगा क्योंकि हम कभी भी अपने उपर कोई पीडा सहन नहीं कर सकते चोटा सा भी कुछ चोट लग जाए तो हमें कितना दुख होता है हम उसको निवारन करने के लिए प्रयत्न करते रहते हैं तो ऐसे में हम कोई प्राणी को चोट पहुंचाएं और मारें तो उनको कितना दुख होगा समान ही होता है क्योंकि हमारे लिए शरीर जितना प्यारा है अपना शरीर उतने ही दूसरे के लिए भी है ये आत्मवत सरवभुदानी का भाव है यही अहिमसा का मूल धर्म है मूल कारण यह हमें जिन जिन चीज़ों से दुख लगता है आत्मन अप्रदिकूलानि परेशाम न समाचरेत ये एक सुभाशित है कि अपने लिए जो आपको प्रदिकूल लगे अच्छा न लगे, कोई आपको निंदा करे तो आपको अच्छा नहीं लगता तो आप दूसरे को निंदा करे आपको चोट लगे तो अच्छा नहीं लगता दूसरे को भी वही ही लगता आपको कोई डिस्रेस्पेक्ट करे तो आपको अच्छा नहीं लगता तो वही आप दूसरे को नहीं आपको कोई प्रेम करें तो आपको बहुत अच्छा लगता है तो आप भी दूसरे को प्रेम करें तो ये तो सामाने बात है आप यदि थोड़ी से थोड़ा सो समाज के विशए में बिजार करते हैं तो आपको ये बात समझ में आती है अपने घर घर में आपको समझ में आती है कि ऐसे ही तो हमारा होता है यहां तक चोटे बैच्चे भी इसी को पालन करते हैं चोटे बैच्चे को भी आप रिजक्ट करेंगे वो निंदा करेंगे तो उसको अच्छा नहीं लगता है इद्य भी उसके पास इतना इगो नहीं है बदल देता है लेकिन उस ठ्ण में उसको अच्छा नहीं लगता एक बिल्ली को बिल्ली को भी अच्छा नहीं लगती कुते को भी अच्छा नहीं लगता किसी भी प्रानी को अच्छा नहीं लगता तो इसलिए ये तो परमधर्म है क्यों? क्योंगी आत्मवत सर्वभूदानी ये हम देख रहे हैं इसके कारण ऐसा थत्तो में इसको practically कहा गया और दूसरा हम जब कामना करने के लिए बोलते हैं तो सभी के लिए सुग की कामना करने के लिए बोलते हैं विक्तिकत कामनाओं के लिए अलग विवस्ता है जैसा मैंने कहा आप विक्तिकत कामना रखते हैं तो उसके लिए भी विवस्ता है लेकिन सामान या प्रार्थना करते हैं तो सर्वे भवंद सुखिनाहा सर्वे संत निरामया हमारे वो सारे शांती मंदर है उसका सब उधरन मैं नहीं दे रहा हूँ, समय नहीं है मेरे पास इसलिए मैं आपसे ये अन्रोद करता हूँ हम सब सनादन धर्म के इन मूल्यों को यदि मानते हैं आप जब भी मंदिर में जाके प्रार्थना करते हैं जब भी आप प्रदी दिन प्राथना करते हैं मैं सभी जगा जाता हूँ जहां भी जाता हूँ आदिवासियों के हां भी जाता हूँ सब जगा जाता हूँ जहां भी जाता हूँ मैं इनको ये करता हूँ कि आप धर्म के एक मूल्य को ये दिन अपनाएं तो बाकी मूल्य आपके पास सोदा ही आ जाता है उसके लिए कुछ खरना नहीं पड़ता लेकिन एक मूल्य जो आप अपनाते हैं उसको बिलकुल स्रद्धा विश्वास के साथ अपनाना चाहिए बहुत सरल से उपाया है आप प्रदी दिन जो प्रार्थना करते हैं आप अपने लिए जैसा प्रार्थना करते हैं अपने कुटुम्ब के लिए प्रार्थना करते हैं अपने भाई बंधों के लिए प्रार्थना करते हैं इसी प्रकार एक प्रार्थना के आमशिये भी रहें कि सभी सुखी रहे कोई शत्रु हो मित्रु हो कोई भी हो सभी प्राणी सुखी रहे सर्वे भवंद सुखिनहा इसकी आप प्रार्थना करिए तो आप देखना आपके प्रती दिन के जीवन में परिवर्थना आएगा ये बहुत बड़ा मूल्या है अब जब आप इस बार दुर्गा पूजा में जाएंगे तो प्रार्थना करते समय अंद में ए भी प्रार्थना करना तो ये प्रार्थना जब करते हैं आईसे प्रार्थना करने वाले व्यक्ति को भगवान चुनते हैं बोलता है ये हमारा एजंट बन सकता है यह हमारा ambassador बन सकता और जो संद बनते हैं इसे ही बनते है संद और सामाने जन में क्या अंदर है कि सामाने जन अपने लिए सोचते हैं अपने कुडुम्ब के लिए सोचते हैं अपने सीमित सोच रखते हैं और संद सब के लिए सोच रखते हैं संत, आपने मन में वो विचार आरंभ होता है जैसे हमारे ठाकूर जी ने, स्वाम जी ने पूरे दुनिया के लिए जो सोचा है उनके साहित्य में आप देखिए कितना अद्भुद है ये सोच जब आरंभ होते हैं तब क्या है कि वो भगवान के चानल बन जाते हैं यानि भगवान के मेसंजर बन जाते हैं प्रवाचक बन जाते हैं क्योंगी वो सब के लिए सोच रहा है वो अपने घर छोड़ने को तयार है अपने सब कुछ निचावर करने के लिए तयार है लेकिन समाज को सब के लिए सोच रहा है ये होने पर भगवान आपके साथ आ जाता है तो भगवान दर्शन करने का एक सरलुबाय मैंने बताया कि आप सब के लिए सोचना आरंभ करो आपको जो चाहिए सब आ जाता है आप देखना कोई भी संद के जीवन में कोई कम्या आपने देखा है क्या लोग पूछते रहते हैं आप लोग कुछ करते धरते तो है लिए सब कुछ आपके पास आ जाता है हम कहते हैं कि हम करते धरते नहीं हैं लेकिन हम हमेशा करने में ही लगे रहते हैं आपके दृष्टी से हमें कुछ हम करते हैं नहीं दिखा रहा है हमको एंबलोइड नहीं है अनबलोइड है सब लेकिन हमारा एक छण भी कल मुझे कल के जो सिमिनार में एक बहुत अच्छी बात है मुझे स्ट्राइक किया जबकि मैंने भी स्वाम जी से इसमें वो पड़ा था कि स्वाम जी नहीं यह लिखा था कि मैंने चौदा साल तक 14 येर्स तक मेरे विजार में एक अधिरिक्त विजार नहीं आया यो देखी कितनी ये गागरदा ये समाधी है या अधुद है हमको ये अपनाना चाहिए कि इसका अर्थ क्या है कि अधिरिक्त विचार नहीं आया मैंने जो सोचा ये ही सोचा और हमारे यहां कहा है आसुपते रामरदे कालम नएद वेदानत चिंताया कि सोने से उड़कर के और पुरे जीवन जागरद में पुरे जीवन सुबह से उड़ना और शाम तक के सारे समय में आप वेदानत विचार को करिए आप बोलेंगे सब हम दूसरे काम कैसे करेंगे दूसरे काम भी उसी का अंदर करें सुआमजी ने अपने जीवन में क्या क्या किया आप अपने सौ साल के जीवन में उसका एक लवलेश भी नहीं कर सकते हैं थोड़ा भी नहीं कर सकते हैं इतना कुछ उन्होंने उनके शॉर्ट लाइफ में 38 इयर्स में उन्होंने किया तो ये उसका एक विशेश पहलू है जो आप अपनाएंगे ये यदिया आप करते हैं तो इश्वर आपके साथ जरूर रहें अब इश्वर का एसिस्टन्स जो सचिदानंद का जो हमने तत्तो दृष्टी से बताया आपको ये कहां प्राप्त होता आप देखिए हमारा सौरूब इन सब से मुक्त हैं आप जब सो जाते हैं निद्रा में जाते हैं डीफ स्लीप जब लगती है तो वहां कौन होते हैं है आप है वहां आप है ऐसा तो अभी आप कहते हैं लेकिन वहां आपको लगता है कि मैं स्त्री हूँ पुरुष हूँ मेरा नाम ये है और मैं अभी सो रही हूँ मैं सो रहा हूँ मेरे पास इतने धन है मैं इतना पड़ा लिखा हूँ मुझे ऐसा मान समान सब प्राप्त है कौन सी चीज़ वहां याद आती है आपको ध्यान दीजिए ये बहुत अभयोगी है आचा कुछ भी याद नहीं आते हैं तो इसका मतला आप मर गए है क्या ऐसा तो नहीं है कोई नहीं मानता है कि हम रात को सुने के बाद हमरे ड़त हो गई थे और सुबह फिर जन्म हो गया ऐसा तो कोई नहीं मानता तो आप हो वहां लेकिन आपके साथ शरीर नहीं है शरीर तो सो रहा है मन नहीं है क्योंकि मन का विचार कुछ नहीं याद नहीं और यहां तक एगो भी नहीं है ये भी गोड़ो रखा जिस एगो से आप अपने को बहुत बड़ा मानते हैं दिन के समय में ये तो 6-7 घंडे के लिए पता नहीं कहां गया अब आप बताईए ये सब नहीं होता हुआ अब आपके पास कुछ भी नहीं है ना आप तो बिलकुल कंकाल है कंकाल हो रोके कुछ नहीं है आपके पास रिक्त हस्त है आपने जो संबादन किया तब सब ब्यांग में है तिजोरी में है इसका याद भी नहीं हो काम में कहां आ रहे है कोई भी चीज़ आपके साथ नहीं है ठीक है ये सबी का अनुभव है ना इसमें तो मैं कुछ भी जोड तो ने रहा हूं यह सत्य है सभी यह अनुभव करते हैं और यह अनुभव एक दिन नहीं हुआ समझ लीजिए एक दिन ठीक से नींद नहीं आई दो दिन ठीक से नींद नहीं आई आपको क्या हो जाता है आप सब को छोड़ने को तयार हो जाते हैं आप बोलें कि मुझे सोना है बस कोई नवकरी में नहीं जाना वो जाने दो ये जाने दो वो जाने दो कुछ भी नहीं सुना है मुझे सोना है एक ठ्षड में आप सन्यासी हो जाते हैं वैरागी हो जाते हैं ये है existence का आपका real experience वेदान्त में आत्मा का अनुभव एक आत्मा का ओन्नस का अनुभव कहां होता है इसको दिखाने के लिए प्रत्य एक उपनिशत सुशुप्ती में ले जाता है स्वम्यापी दो भवदिस्ववदित्या चक्छते च्छन्दों के उपनिशत कहता है कि वो जो आत्मा न स्वा आत्मा वो सोते समय हम आत्मा को ही प्राप्त करते हैं इसलिए उसको स्वपिती नाम है मैंने स्वम्स्कृत में स्लीप के लिए स्वपिती बोलते हैं जैसा स्वपन बोलते हैं और सुशिप्ती बोलते हैं, यह सहुषी के लिए, और वहां किसी का कोई भेद नहीं रहता है, कहते हैं कि मनुष्य मानुष्य सोजाए, कोई सेर सोजाए, बाग सोजाए, हाती सोजाए, कोई चोर सोजाए, कोई सज्जन ब्रामन सोजाए, कोई मच्छर सोजाए, मक्खी सोजाए, कोई भी सोजाए, सोने के बाद वो एक हो जाता है, नींद में कोई भेद नहीं क्योंकि शरीर को भूल गया, शेर सोने के बाद शेर नहीं रहता और चोर भी पावी भी सोने के बाद पावी नहीं होता है इसलिए हमारे यहां एक बहुत बड़ा नियम बनाया है शास्त्रिय नियम धार्मिक नियम बनाया सोते हुए विक्ति को जो नींद पे गहरी नींद पे है उसको कभी मारना नहीं चाहिए अन्य को मारते हैं तो पाव तो होता ही है लेकिन सोते हुए विक्ति को मारना बहुत बड़ा पाव मनते है कारण क्या है उस समय उसका कोई दोश्ट नहीं है उसको दंड नहीं देना चाहिए उस समय तो ये अनुभव आप सबका है अभी इस पर आप ध्यान दीजिए ये अनुभव आप सबका है हम सब मान लिया आप नींद के बारे में बोल दिया तो आपको सबको समझ में आ गया कि कैसे समझ में आ गया इसके बारे में देखे कि इसमें अद्वाइद भावना कैसी होती है, ये देखेंगे, क्योंकि वो ही तो हमारे फिलोसफी के लिए, अद्वावना का अनुभव संतों को कैसे होता है, निद्रा में एक दोश है, उधर हमको ये अनुभव नहीं होता है, यान नहीं रहता है, ये एक टेकनिकल प्राबलम है वहाँ, उसके बारे में हम नहीं बोल रहे हैं, जो हमको अनुभव होता है, उसी के बारे में बोल रहे हैं, जो सब को समझ में आ जाए, कि सब तो यह मानते हैं न वहां अच्छा है आप बीमार भी है सो जाएगा तो अच्छा लगता है सबी यह मानते हैं अच्छा लगता है मैं एक प्रश्न पूछता हूं कि आप अपने परिवार में सो के उड़ने के बाद में आज ऐसे नॉर्मल यह मैं पूछते हैं How was the sleep? आप कैसे सोए? पूछते हैं आपस में पूछते हैं तो कहता है बहुत बढ़िया नींद हो गए बहुत अच्छा सोया कि फिर आप नहीं पूछते हैं कि बहुत बढ़िया नींद कैसी रही यह नहीं पूछते आप बहुत अच्छा सोया तो कैसे सोया? अब वो पूछेंगे तो भी उसका कोई उत्तर नहीं है अब आप पूछते भी नहीं है यह question नहीं मानता है यह unnecessary question है invalid question है अब काली इतना ही कहा उन्होंने मैं अच्छी तरह सोया और आप पूरे पूरे समझ लिए यह क्या आप उसके नींद को जाना है क्या? नहीं जाना? और नहीं जाने विना कैसे आप समझ लिए कि वो अच्छा सोया तो ऐसा होगा? क्योंकि समझ लिए ना फिर आप प्रश्ण नहीं किये कैसे आपने जान लिया कि उसने अच्छा सोया तो ऐसा सोया होगा यह आपको ज्ञान हो गया कि नहीं हुआ हुआ है ना, सबको हुआ तब ही तो आप समझ रहे हैं, तब ही तो आप बोल ना, ठीक है यह अक्सेप्ट देर इसमें सबसे बड़ा अनुभव है यह अद्वईद का अनुभव है क्योंकि उसने जो निद्रा का अनुभव किया वो निद्रा का अनुभव आपके निद्रा में भी वैसे के वैसे कारण क्या है कि आप और उस वेक्ति में भेद तो केवल शरीर और मन को लेकर के था जब शरीर और मन नहीं रहता है किसी विस्तिदी में शरीर और मन नहीं रहता है एक होते हैं तो वहाँ अनुभव एक होता है इसलिए सबको एक ही अद्वईद का अनुभव है वहाँ एक ही अनुभव है और कोई डाउट नहीं होता है क्योंकि ज्यान में यह कहते हैं कि वो निश्चित ज्यान होना चाहिए, डाउड नहीं होना, डाउडलस होना चाहिए ट्रियंदेचा से कर्माणी, तस्मिन द्रिष्टे परावरे तो सब कुछ नष्ट होता, एक अनभव होता अब इस पर बारे में आप चिंदन करिए, कि यह जो अनभव हम सब के एक हैं, हमारे सब का सोरूप एक हैं और वहां भेद नहीं होता, और कोई वहाँ हाँ परिचन अनभव नहीं करता हैं, यानि लिमिट्टेट्नस अनभव नहीं करता हैं unlimitedness का अनुभव होता है क्योंकि उसकी व्यक्या यह आप नहीं कर सकते एक बार चिंदन करके रेखे कितना सुन्दर है तो यही तो वेदान्द कहता है यह अनुभव है और यह अनुभव प्राणी मात्र में है और वास्तों में जो incension है जड जिसको हम कहते हैं इसके अंदर भी वो विद्यमान है यह दूसरे प्रकार के हैं उसको हम अभी बताने के लिए मर पास अभी ठाइम नहीं है लेकिन फिर भी संक्षेप में बोलूँगा तो यह अनुभव आपने किया अब कोई भी ऐसा अनुभव आपको समान रूप से होता है समझ लीजिए आप एक भंडारे में गए एक पार्टी में गए और खीर खाया खीर खाया और सभी ने ये की खीर खाया और बाहर आकर की पूछते है खीर कैसा था बहुत अच्छा था तो खीर सभी ने खाया तो बहुत अच्छा था बोलने से आप जो स्वाद का अनुभव किया दूसरे ने भी वो स्वाद का अनुभव किया तिसरे ने भी किया सभी ने किया तो सब एक मद से बोलते हैं कि बिल्कुल वैसे ही है क्योंकि सब का अनुभव वहाँ एक समान है ये इसी प्रकार को या आपके सवपन के बारे में पूछते हैं कि मैंने एक अच्छा सवपन देखा, मधुर सवपन देखा तो तुरंदो पूछ बैठेंगे कि कैसा सवपन था, क्या देखा आपने उसमें क्योंकि सवपन अलग-अलग होता है सवपन मन में होता है मन जब तक है अलग-अलग है इसी अनुभव को सर्वव्यापक सर्वात्मा का एक तत्तो का अनुभव मानते हैं और ये ही अनुभव ईश्वर है और ये ही अनुभव जब हम माया तत्तो में शक्ति के साथ एनर्जी के साथ the universal energy विश्व शक्ति के साथ एक करते हैं तब हमारे सामने या देवी सर्वभू देशु विश्णुमाये दिसमस्तिता इत्यादी भाव में अनेक अनेक भावों में यह सारे प्रकड़ हो जाते हैं आपके अंदर एक ही शक्ति नहीत है वही शक्ति आपके मन को क्या-क्या करा देते हैं क्या-क्या द्भूद करा देते हैं यही मन सभी के अंदर है माल लीजिए सभी के अंदर का मन को आप एक मन माल लीजिए जैसा हम कल सुने थे कि विश्व मन यूनिवेसल माइंड जिसको हम हिरन निगर्भ बोलते है उसको मान करके चिंतन करिये यदि एक शक्ती में ये सारे आविर भूद होता है तो सब के अंदर ईश्वर है और हम अपने मन से कुछ जानते हैं दूसरा कुछ मन से कुछ जानते है और ऐसे भी यहां विशय है हम सब के मन के विशय भी नहीं है जैसा एक गुलाब का फूल देखिए ईश्वर को आप कहीं भी देख सकता है ईश्वर को देखने के लिए आपको कोई विशेश आवस्था विशेश स्थान के आवशक्ता नहीं आप एक एक फूल में एक एक कार्य में इश्वर को देख सकते हैं इश्वर के अलावा और कुछ किसी ने कुछ बनाया नहीं है हम नहीं बनाते हैं कुछ एक गुलाब का फूल देखिए कितना सुन्दर उसका डिसेन है यह क्या है कि गुलाब के पौधे बोटानिक लिए हम यदी कहेंगे ये गुलाब के पौदे जो है इतना प्लान करके एंजिनियरिंग करके उसको ये इतना ज्यान होगा कि वो ये ऐसे एक फूल को बनाए उसका करलर और उसका जो पंगुडियं को जो वेट है और वो जो जिस डंडल पर रहता है उसका वेट अरेजमेंट और उसके बाद में उसमें ऐसे ढंग से बनाया है कि वो एक दिन के बाद में अपने आफ सुक करके गिर जाए और उसका बीच का डंडल ही रह जाए ये सारा टाइमिंग है उसमें प्रोग्राम्ड है आपका एक कम्प्यूटर का प्रोग्राम प्रोग्राम्ड लगता है और एक मिशिन प्रोग्राम्ड है सब कुछ प्रोग्राम्ड है तो ये भी प्रोग्राम्ड नहीं है क्या बिल्कुल प्रोग्राम्ड है है जिसको जैसी बोस ने invent किया है आप लोग सब जानते हैं हम लोग स्कूल में पड़ा है तो ये जो प्रोग्राम है इसको डंडल से अलग करने पर भी रहता है आप अलग करके भी रखे पानी में डालके रखे पानी उसको energy देता है इसलिए वो चाहिए वो चालू करने के लिए तो वहां भी ओ खिल जाता है तो पेड ने क्या किया तो ये क्या ये पेड फूल जो पाउधा है वो कर सकता है क्या impossible है यδि वो पाउधा ऐसा कर सकता है तो प्र क्या नहीं होता कि दो पाउधे के अंदर ये इस्षवर, ये शक्ति, ये इन्फरमेशन, the knowledge what we are talking about, the consciousness, no? ये इसी को हम consciousness नाम देते, consciousness English में जो शब्द है न, हमारे सच्चिदानन्द के लिए उपयुकत नहीं है, और कोई शब्द नहीं मिलता है, English में इसलिए हम consciousness शब्द प्रयोग करते हैं, क्योंकि consciousness शब्द का आर्थ कुछ और होता है, हमारे यहां चित है, चेतन है, वो information भी चेतन है, knowledge भी चेतन है, awareness भी चेतन है, सब चेतन है, तो यही energy है उसमें, और चेतन का संबंद है, यह आप सभी में देख सकते हैं, और आप देखेंगे, बोलेंगे, अब फूल में तो वो तो ठीक है, लेकिन इसमें क्या है, हमारे यहां इसमें भी मानते हैं, क्योंकि यह भी बनता है, और यह पुराना होता है, manifestation है, इसमें some changes are happening, and we say without information, change cannot happen, वो Newton के जो theory है, तो third law उसको रहने दीजिए, वो भी है, उसको भी पहले हमारे शास्त्र में माना है, लेकिन यह जो information इसमें है, इसमें mind नहीं है, mind के related कुछ सम्मंद नहीं होने के कारण, प्रान की शक्ती या अलग प्रकार से होने के कारण, यह dud जैसा दिखता है, लेकिन इसमें change है, तो इसमें एक awareness है, यह जो है, वो विश्व मन से जुड़ा हुआ है, इसी को हम इश्वर चेतन कहते हैं, तो कहीं से भी आप देखिए, सनादन धर्म में, एकात्मा का जो अस्तित्व है, इश्वर का जो अस्तित्व है, इसको पूर्ण तहा केवल स्विकारा नहीं है, अनुभव के रूप में लाया है, मैं समस्ता हूँ यह जो दो बाते मैंने कही है, तीन बाते, एक तो सब के लिए प्रार्थना करने की बाते, और यह आपके जो निद्रा का अनुभव, और इश्वर के सरवत्र दरशन का यह जो बात है, यह तीन बात है यह आप जीवन में याद रखेंगे, तो आपको सारी बाते समझ में आ जाएगी, शास्त्र में जो कुछ कहा है, हमारे धर्म में जो कुछ कहा है, और हमारे सम्तों ने जो कुछ कहा है, भगवान ने जो कुछ कहा है, सारी बातें समझ में आएगी, यह इसका सत्य है, तो समाप्त होता है, दस मिनिट जादा ही हो गया, तो यही इस प्रसंग को समाप्त करते हैं, और यहां आकर, यह तीन दिन रहते हुए, आप सब के साथ विचार रखने का आवसर मिला, और ठाकर जी के आशरवाद से, कि यहां बहुत ही आनंद से, यानि यह विचार जैसे हम कहते हैं, हम आनंद उसी को कहते हैं, जहां हमको अच्छा लगता हुदर ऐसे कहते हैं, कि हमारे विचार, जो अंदरिक विचार है, जो साधन का विचार है, वो निरंदर चलते रहें, अनायाज चलते रहें, तो हम कहते हैं, वो बहुत अच्छा है, हम बाकी हमारे सुविधा सुविधा से, हमारे कोई इतना फरक नहीं पड़ता, किन्दु यहां आकर के यहां का वादावरन इतना स्वच्छा और शुद्ध एक अनभव हुआ आज बेलोर मठ दर्शन किये तो बहुत साल की इच्छा थी बहुत छोटे उमर से इच्छा कर रहे थे आज दर्शन किये कि कई अनभव ऐसे होते हैं कि आप जीवन भर याद रखते हैं तो ऐसे अनभव हुआ तो बहुत ही अच्छा आप सबको धन्यवाद एक शांदिपाठ के साथ हम समाप्त करते हैं ओम सर्वे भवंद सुखेनाह सर्वे संदो निरामयाह सर्वे भद्रानि पश्यंदो माकस्चित दुखा भाग्भवे ओम शांति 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 स्री गुरु भ्यो ना महा हरि ही ओम जै रामकृष्णा कौन